बुलढाणा जिले के पूरे जलगांव में 26 की रात और 27 नवंबर के पूरे दिन में ओलावृष्टि और बारिश जारी रही। ऐसे में अंतिम चरण में पहुंच चुकी अरहर की फसल जमीन पर सो गई है, जिसके कारण फसल के उत्पादन में भारी गिरावट की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। बता दें कि जलगांव में सोयाबीन ग्यारह हजार आठ सौ निवासी हेक्टेयर और कपास इक्कीस हजार छब्बीस हेक्टेयर में बोया गया है, लेकिन इस बेमौसम बारिश के कारण अरहर की फसल को काफी नुकसान हुआ है, जिससे कारण किसान डरा हुआ है। वहीं अब स्थानीय क्षेत्र से मांग हो रही है कि सभी नुकसान का सर्वे कराया जाए और किसानों को आर्थिक सहायता दी जाए।